और अब आपको सुनाते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात स्पोर्ट की दुनिया के इस ऑलेंपिक्स से अलग कुछ दिन पहले मैच की दुनिया में भी एक ऑलेंपिक हुआ है इंटरनेशनल मतेमाटिक्स ऑलिम्पियाड इस ऑलिम्पियाड में भारत के स्टूडन से बहुत शांदार प्रदर्शन किया है इसमें हमारी टीम ने सर्वस्रेश्ट प्रदर्शन करते हुए चार गोल्ड मेडल और एक सिल्वर मेडल जीता है इंटरनेशनल मतेमाटिक्स ऑलिम्पियाड इसमें सो से जादा देशों के युवा हिस्सा लेते हैं और ओवरॉल टैली में हमारी टीम टॉप फाइव में आने में सफल रही है देश का नाम रोशन करने वाले इन स्टूडन्स के नाम है पूने के रहने वाले आदित्य बैंकट गणेश पूने के ही सिधार्थ चोपरा दिल्ली के अर्जुन गुपता ग्रेटर नोएडा के कनव तलवार मुंबई के रुशिल माथूर और गोहाटी के आनंदो भादूरी साथियों आज मन की बात में मैंने इन युवाँ विजेताओं को विशेश तोर पर आमंतित किया है ये सभी इस समय फोन पर हमारे साथ जुड़े हुए है नमस्ते साथियों मन की बात मैं आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी कैसे है आच़ा साथियों मन की बात के घरिये देश वासी आप सभी के experiences जानने को बहुत उत्सूख है मैं शुरुवात करता हूँ आदित्य और सिद्धार्थ से आप लोग पूने में हैं सबसे पहले मैं आप से ही शुरू करता हूँ आलंपियार के दोरान आपने जो अनुभव किया उसे हम सभी के साथ शेयर कीजिए आपके साथिका क्या कहना है मैं सिधार्थ को मैं पूने से हूँ मैं अभी क्लास्टर पास किया हूँ यह मेरा सेकंड टाम था आएमो में मुझे भी छोटे से बहुत इंटरेस्ट था मैंस में और अधित्य के साथ मैं सिक्स में था अच्छा मुझे बताया गया है कि अर्जून इस्थ में गांधी नगर में है और कनव तो ग्रेटर नौइडा के ही है अर्जून और कनव हमने अलिम्पियार को लेकर जो चर्चा की ही लेकिन आप दोनों हमें अपनी तयारी से जुड़ा कोई विशा है और कोई विशेस अनुभव अगर बताएंगे तो हमारे सोताओं को अच्छा लगेगा नमस्ते सर जैहिंद मैं अर्जून बोल रहा हूँ मैं दिल्ली में रहता हूँ और मेरी मदर श्रीमती आशा गुपता फिजिक्स की प्रोफेसर है डेली उनिवरस्टी में और मेरे फादर श्री अमेद गुपता चार्टर्ड अकाउंटेंट है मैं भी बहुत गुरानवित महसूस कर रहा हूँ कि मैं अपने देश के प्रधानमंत्री से बात कर रहा हूँ और सबसे पहले मैं अपनी सफलता का श्री अपने माता पिता को देना चाहूँगा मुझे लगता है कि जब एक परिवार में कोई सधस्य काम्पिशन की तियारी कर रहा होता है तो केवल उस सधस्य का संगष नहीं होता है और पूरे परिवार का संगष होता है Essentially हमारे पास जो हमारा paper होते होसे हमारे पास तीन problems के लिए 3.5.4 गंटे होते हैं तो एक प्रॉब्लम के लिए लेर घंटा, तो हम समझ सकते हैं कि कैसे हमारे पास एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कितना समय होता है, तो हमें घर पे काफी मेहनत करनी पड़ती है, हमें प्रॉब्लम्स के साथ घंटों लगाने पड़ते हैं, कभी कबार तो एक एक प्रॉलम्स के साथ एक दिन या नहां तक की तीन दिन भी लग जाते हैं, तो इसके लिए हमें ऑनलाइन प्रॉब्लम्स धूननी होती हैं, हम पि बता सकते हैं कि कोई विशेशन वह हो इस तारी तैयारी में कोई खास जो हमारे नवजवान साथ्यों को बड़ा अच्छा लगे जान करके मेरा नाम कनस कलवार है मैं ग्रेटर नवड़ा उत्तर प्रदेश में रहता हूँ और कख्षा ज्यारी का चातर माच मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट है और मुझे बच्पन से माच बहुत पसंद है बच्पन ने मेरे पिता मुझे पजल्स कराते थे जिससे मेरा इंटरेज बढ़ता गया मैंने ओलम्पियाट के त्यारी सेवन्थ क्लास से शुरू की थी इसमें मेरी सिस्टर का बहुत बड़ा योगदान है और मेरे पेरेंट्स में भी हमेशा मुझे सपोर्ट किया ये ओलम्पियाट एच्पी सेसी कंड़क कराता है और ये एक फाइव स्टेज प्रोसेस होता है इसले साल मेरा टीम में नहीं हुआ था और मैं काफी करीब था और ना होने पर बहुत दुखी था तब मेरे पेरेंट्स में मुझे सिखाया कि या हम जीते हैं या हम सीखते हैं और सफर माईने रखता है सफलता नहीं तो मैं यही कहना चाता हूं कि love what you do and do what you love सफर माईने रखता है सफलता नहीं और हमें सक्सेस मिलते रहेगा अगर हम अपने सब्जेक्ट से प्यार करें और जिर्नी को एंजॉय करें तो कानव आप तो mathematics में भी इंट्रेस्ट रखते और बोलते हैं ऐसे जैसे आपको साहिते में भी रूची है जी सर मैं बच्पन में डिबेट्स और और ओरेटिंग्स भी करता था अचा आईए हम आनंदो से बात करते हैं आनंदो आप अभी गुहाटी में है और आपका साती रुशील आप मुंबई में है मेरे आप दोलों से एक question है तेकि मैं परिक्षा पे चर्चा तो करता ही रहता हूं और परिक्षा पे चर्चा के अलावा अन्य कारकमों भी भी मैं स्टूडन से समबात करता रहता हूं बहुत से चात्रों को मैच से इतना डर लगता है नाम सु हमें करीफावर्ड समझाया जाता है पर हमें कभी यह समझाया मी जाता कि करीफावर्ड होता क्यों है जब हम कंपाउंड इंट्रेस्ट पढ़ता है हम यह question कभी नहीं पुछते कि यह compound interest का formula आता कहां से मेरा माना यह कि मैच अक्षली एक सोचने और problem solving की एक कला है और इसलि लोगों का क्योंकि जब किसी चीज़ को हम समझ नहीं पाते हैं उसे हमें डर लगने लगता है इसके लावा मुझे यह भी लगता है कि मैच सब सोचने एक बहुत logical सा subject है पर इसके लावा मैच में बहुत creativity भी important होती है क्योंकि creativity से ही हम out of the box solutions सोच पाते हैं जो olympiards में के इंट्रेस बढाने के लिए आनंदो कुछ कहना चाहेंगे नमस्ते पीम जी मैं आनंदो खेरा हूँ गवाटी से मैं अभी 12 वीक सक्षा पास किया हूँ यहां के local olympiats में 607 में करता है वहां से ही हुई यह मेरी दूसरी IMO थी दोनों IMO बहुत अच्छे लगे मैं रुश सवाल ऐसे करने पड़ता है लेकिन समझे कि नहीं वह नहीं दिखा जाता सिर्फ सवाल करती जाओ करती जाओ फर्मुला भी रटा जाएगा और एक्जाम में भूल गया कि फंचो जो रुशिल कहा था धारिया से देखो अगर फॉर्मुला ठीक से समझे तो सवाल नहीं करने पड़ेंगे एक दू सवाल से हो जाएंगे और मैं इसको डरना भी नहीं है आदित्य और सिधार्थ आप जब शुरू में बात कर रहे थे तब ठीक से बात हो नहीं पाही अब इन सारे साथियों को सुनने के बाद आपको भी जरूर लगता है कि आप भी कुछ कहना चाहते ह होंगे का AO एपने अनुभव अच्छे दंग से सहर कर सकते हैं बहुत सब्सक्राइब हैं अधित्य चलिए सात्यों मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके और मैं आपको बहुत-बहुत सुबकामना है देता हूँ क्यों कि मैं जानता हूँ इस प्रकार के खेल के लिए काफी फोकस अक्टिविटी करनी पड़ती है दिमाग खपा देना पड़ता है और परिवार के लोग भी कभी कभी तंग आते हैं कि क्या गुणा भाग करता रहता है लेकि मेरी तरब से आपको बहुत बहुत सुभकामना हैं, आपने देश का मान बढ़ाया हैं, नाम बढ़ाया हैं, धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद धन्यवाद, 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 को एंजोई करने की प्रेणा मिलेगी मेरे पहरे देश्वांचियों मन की बात मैं अब मैं उस विशे को साजा करना चाहता हूं जिससे सुनकर हर भारतवासी का सीर गर्व से उंचा हो जाएगा लेकिन इसके बारे मैं बताने से पहले मैं आप से एक सवाल करना चाहूंगा क्य आपने चराई देवु मैदाम का नाम सुना है अगर नहीं सुना तो अब आप ये नाम बार बार सुलेंगे और बड़े उत्सां से दूसरों को बताएंगे असम के चराई देवु मैदाम को युनेश को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया जा रहा है इस लिस्ट में ये भारत की 43 वी लेकिन 39 की पहली साइट होगी साथियों आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि चराई देवु मैदाम आकिर है क्या और ये इतना खास क्यों है चराई देवु का मतलब है साइनिंग सिटी ऑन दे हिल्स यानि पहड़ी पर एक चमकता शहर ये अहुम राजवंस की पहली राजधानी थी अहुम राजवंस के लोग अपने पुर्वजों के शव और इनकी कीमती चीजों को पारमपारी ग्रूप से मैदाम में रखते थे मैदाम टीले नुमा एक धाचा होता है जो उपर मिटी से धका होता है और नीचे एक या उससे ज़्यादा कमरे होते हैं ये मैदाम अहुम सामराजव के दिवंगत राजाओं और गण्वान्य लोगों के प्रती स्रद्धा का प्रतीक है अपने पुर्वजों के प्रती सम्मान प्रकट करने का ये तरीका बहुत यूनिक है इस जगह पर सामुदा एक पुजा भी होती थी साथियों अहुम सामराजव के बारे में दूसरी जानकारिया आपको और हैरान करेगी तेरवी सताब्दी के शुरू होकर ये सामराज्य उन्नीश्वी सताब्दी की सुरुवात तक चला इतने लंबे कालखन तक एक सामराज्य का बने लहना बहुत बड़ी बात है शायत अहुम सामराज्य के सिध्धान्त और विश्वास इतने मजबूत थे कि उसने इस राजवोंस को इतने समय तक कायम रखा मुझे आद है कि इसी वर्ष नव मार्च को मुझे अदम में साहस और शावर्य के प्रतीक महान अहुम योद्धा लसिद बोर्फुकन की सबसे उची प्रतिमा के अनावराण का सौभागी मिला था इस कारकम के धोरान अहुम समुदाए आध्यात्मिक प्रंपरा का पालन करते हुए मुझे अलग ही अनुभा हुआ था लसित मैदाम में अहुम समुदाए के पुर्वजों को सम्मान देने का सौभागी मिलना मेरे लिए बहुत बड़ी बात है अब चराई देवु मैदाम के वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनने का मतलब होगा कि हाँ पर और अधिक परियाटक आएंगे आप भी भविश्य के अपने ट्रावेल प्लांट में इस साइट को जरूर शामिल करियेगा साथियों अपनी संस्कृति पर गवरव करते हुए ही कोई देश आगे बढ़ सकता है भारत में भी इस तरह के बहुत सारे प्रयास हो रहे हैं ऐसा ही एक प्रयास हैं प्रोजेक्ट परी अब आप परी सुनकर कंफ्यूज मत होईएगा ये परी स्वर्गी कल्पना से नहीं जुड़ी बलकि धर्ती को स्वर्ग बना रही है परी यानि पब्लीक आर्ट अप इंडिया प्रोजेक्ट परी पब्लीक आर्ट को लोगप्रिय बनाने के लिए उभरते कलाकारों को एक मंच पर लाने का बड़ा माध्यम बन रहा है आप देखते होंगे सडकों के किनारे दिवारों पर अंडर पास में बहुती सुन्दर पैंटिंग्स बनी हुई दिखती है और ये कलाकुरूत यही कलाकारों बनाते हैं जो परी से जुड़े है इससे जहां हमारे सार्वजनिक स्थानों की सुन्दरता बढ़ती है वहीं हमारे कल्चर को और ज्यादा पॉपलर बनाने में भी मदद मिलती है उधान के लिए दिल्ली के भारत मंडपम को ही लीजिए यहां देश भर के अध्वूत आर्टवर्क्स आपको देखने को मिल जाएंगे दिल्ली में कुछ अंडरपास और फ्लाइओवर पर भी आप ऐसे खुबसुरत पब्लीक आर्ट देख सकते हैं मैं कला और संस्कृती प्रेमियों से आगरह करूँगा कि वे भी पब्लीक आर्ट पर और काम करें यह हमें अपनी जड़ों पर घर्व करने की सुख़द अनुभूती देगा मेरे पहरे देश्वाचियों मन की बात में अब बात रंगों की ऐसे रंगों की जिनोंने हर्याना के रोहतक जिले की धाईसों से जादा महलाओं के जीवन में समरुद्धी के रंग भर दिये हैं हद करगा उद्योग से जुड़ी यह महलाएं पहले छोटी छोटी दुकाने और छोटे मोटे काम कर गुजारा करती थी लेकिन हर किसी में आगे बढ़ने की इच्छा तो होती ही होती है इसलिए इन्होंने उन्नती सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ने का फैसला किया और इस गुरुप से जुड़कर उन्होंने ब्लॉक प्रिंटिंग और रंगाई में ट्रेनिंग हासल की कपड़ों पर रंगों का जादू बिखेरने वाली यह महलाएं आज लाखों रुपिय कमा रही है इनके बनाए बेड कवर, साडियां और दुपट्टों की बाजार में भारी मांग है साथियों रोतक की इन महलाओं की तरह देश के अलग-अलग हिस्सों में कारिगर हैलुम को लोकपुरिय बनाने में जूटी है चाहे ओडिसा की संबलपुरी साड़ी हो, चाहे MP की महेश्वरी साड़ी हो, महारास्त्र की पैठणी या विदर्प के हैंड-ब्लोक प्रिंट्स हो चाहे हिमाचल के भुट्टिकों के शाल और उनी कपड़े हो, या फिर जम्मु कश्मीर के कनी शाल हो देश के कोने कोने में हैंड-ब्लूम कारीगरों का काम चाया हुआ है, और आप ये तो जानते ही होंगे कुछी दिन बाद साथ अगस को हम नेशनल हैंड-ब्लूम डे मनाएंगे आज कल जिस तरह हैंड-ब्लूम उत्पादों ने लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाई है, वो वाकई बहुत सफल है, जबरदस्त है अब तो कई नीजी कंपनियां भी AI के माध्यम से हैंड-ब्लूम उत्पाद और सस्टेनेबल फैशन को बढ़ावा दे रही है, कोशा AI, हैंड-ब्लूम इंडिया, डी जंक, नौवा टैक्स, ब्रह्मपूत्रा फैबल्स, ऐसे कितने ही स्टार्ट अफ भी हैंड-ब्लूम उ अपने यहां के ऐसे लोकल प्रोडक्स को पॉपलर बनाने में जूटे हैं, आप भी अपने लोकल प्रोडक्स को हैस्टेग माई प्रोडक्ट माई प्राइड के नाम से सोचल मीडिया पर अप्लोड करें, आपका यह छोटा सा प्रयास अनेकों लोगों की जिन्दगी बदल देगा, साथियों हैंलूम के साथ साथ मैं खादी की बात भी करना चाहूंगा, आप मैंसे ऐसे कई लोग होंगे जो पहले कभी खादी के उत्पादों का उप्योग नहीं करते थे, लेकिन आज बड़े गर्व से खादी पहनते हैं, मुझे बताते हुए भी आनन्द आ रहा है, खादी ग्रामद्योग का कारोबार, पहली बार देड़ लाग करोड रुपिय के पार पहुच गया है, सोचिए, देड़ लाग करोड रुपिय, और जानते हैं, खादी की बिक्री कितनी बड़ी है, चार सो परसेंट खादी की हैंडलूम की ये बढ़ती हुई विक्री बड़ी संख्या में रोजगार के नए आउसर भी बना रही है इस इंडस्ट्री से सबसे ज़्यादा महलाएं जुड़ी है तो सबसे ज़्यादा भी उनी को हो रहा है मेरा तो आपसे फिर एक आगर है आपके पास भाती भाती के वस्त्र होंगे और आपने अब तक खादी के वस्त्र नहीं खरिदे तो इस साथ से शुरू कर ले अगस का महिना आही गया है ये आजादी मिलने का महिना है क्रांती का महिना है इससे बढ़िया आउसर और क्या होगा खादी खरीदने के लिए मेरे प्यारे देश्वाश्यों मन की बात में मैंने अक्सर आपसे ड्रक्स की चुनोती की चर्चा की है हर परिवार की ये चिंता होती है कि कहीं उनका बच्चा ड्रक्स की चपेट में ना आ जाए अब ऐसे लोगों की मदद के लिए सरकार ने एक विशेश कैंद्र खोला है जिसका नाम है मानस ड्रक्स के खिलाब लड़ाई में ये बहुत बड़ा कदम है कुछ दिन पहले ही मानस की हेलप लाइन और पॉर्टल को लौच किया गया है सरकार ने एक टॉल फ्री नंबर 1933 जारी किया है इस पर कॉल करके कोई भी जरूरी सरहा ले सकता है या फिर री हैबिलिटेशन से जुड़ी जानकारी ले सकता है अगर किसी के पास ड्रक्स से जुड़ी कोई दूसरी जानकारी भी है तो वो इसी नंबर पर कॉल करके नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के साथ साजा भी कर सकते हैं मानस के साथ साजा की गई हर जानकारी गोपनिय रखी जाती है भारत को ड्रक्स फ्री बनाने में जुटे सभी लोगों से सभी परिवारों से सभी संसाओं से मेरा आग्रह है कि मानस हेल्प लाइन का भरपूर उप्योग करें मेरे प्यारे देश्वासियों कल दुनिया भर में टाइगर डे मनाये जाएगा भारत में तो टाइगर्स बाग हमारी संस्कृति का अभिन्न हिस्सा रखा है हम सब बागों से जुड़े किस्से कहानिया सुनते हुए ही बड़े हुए हैं जंगल के आसपास के गाउं में तो हर किसी को पता होता है कि बाग के साथ तानमेल बिठा कर कैसे रहना है हमारे देश में ऐसे कई गाउं है जहां इनसान और बाग के बीच कभी टकराव की स्थिति नहीं आती लेकिन जहां ऐसी स्थिति आती हैं वहां भी बागों के सवरक्षन के लिए अभूत पुर्व प्रयास हो रहे हैं जन भागीदारी का ऐसा ही एक प्रयास है कुलहाडी बंद पंचायत राजस्तान के रण थंबोर से शुरू हुआ कुलहाडी बंद पंचायत अभ्यान बहुत दिल्चस्प है स्थानिय समुदायों ने स्वयम इस बात की सपतली है कि जंगल में कुलहाडी के साथ नहीं जाएंगे और पैड नहीं काटेंगे इस एक फैसले से यहां के जंगल एक बार फिर से हरे भरे हो रहे हैं और बागों के लिए बहतर वातावन तैयार हो रहा है साथियों महाराष्ट का ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व बागों के प्रमुक बसरों में से एक है यहां के स्थानिय समुदायों विशेशकर गौंड और माना जंजाती के हमारे भाई भेनों ने इको टूरिजम की और तेजी से कदम बढ़ाए हैं उन्होंने जंगल पर अपनी निर्भरता को कम किया है ताकि यहां बागों की गतिविध्या बढ़ सकें आपको आंद प्रदेश में नल्ला मलाई की पाहिडियों पर रहने वाले चेंचू जंजाती के प्रयाज भी हरान कर देंगे उन्होंने ताइगर ट्रेकर्स के तौर पर जंगल में बन्निस जीवों के मूमेंट की हर जानकरी जवा की इसके साथ ही वे शेत्र में अवेज गतिविध्यों की निगरानी भी करते रहे हैं इसी तर उत्तर प्रदेश के पिलिभीत में चल रहा बाग मित्र कारकम भी बहुत चर्चा में हैं इसके तहट स्थानिये लोगों को बाग मित्र के रुप में काम करने की ट्रेनिंग दी जाती हैं ये बाग मित्र इस बात का पूरा ध्यान रखते हैं कि बागों और इंसानों के बीच टकराव के स्थिति ना बने देश के अलग-अलग हिस्सों में इस तरह के कई प्रयास जारी हैं मैंने यहां कुछ ही प्रयासों की चर्चा की हैं लेकिन मुझे खुशी है कि जन भागीदारी बागों के सवरक्षण में बहुत काम आ रही है ऐसे प्रयासों की वज़त से ही भारत में बागों की आबादी हर साल बढ़ रही है आपको यह जानकर खुशी और गर्व का अनुवव होगा कि दुनिया भर में जितने बाग है उनमें से सत्तर प्रतिशत बाग हमारे देश में है. सोचिए सत्तर प्रतिशत बाग तब ही तो हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में कई टाइगर शेंचूरी है. साथियों बाग बढ़ने के साथ साथ हमारे देश में वनक्षेत्र भी तेजी से बढ़ रहा है इसमें भी सामुदाइक प्रयासों से बड़ी सफरता मिल रही है पिछले मन की बात कारकम में आप से एक पेड माक के नाम कारकम की चर्चा की थी मुझे खुशी है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में बड़ी संख्या में लोग इस अभ्यान से जूड रहे हैं अभी कुछ दिन पहले स्वच्छता के लिए प्रसिद इंदोर में एक शांदार कारकम हुआ यहां एक पेड माक के नाम कारकम के दोरान एक ही दिन में दो लाग से ज़्यादा पौधे लगाए गए अपनी माक के नाम पर पेड लगाने के इस अभ्यान से आप भी जुरूर जुड़े ही और सेल्फी लेकर सोशल मीडिया पर भी पोस्ट करें इस अभ्यान से जुड़ कर आपको अपनी माँ और धर्ती माँ दोनों के लिए कुछ स्पेशल कर पाने का एसास होगा मेरे पहरे देश वाचियों पंदरा अगस का दीन अब दूर नहीं है और अब तो पंदरा अगस के साथ एक और अभ्यान जुड़ गया है पिछले कुछ वर्सों से तो पूरे देश में हर गर तिरंगा अभ्यान के लिए सबका जोश हाई रहता है गरीब हो अमीर हो छोटा घर हो बड़ा घर हो हर कोई तिरंगा लहरा कर गर्व का अनुभाव करता है तिरंगे के साथ सेलफी लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट करने का क्रेज़ भी दिखता है आपने गौर किया होगा जब कॉलोनी और सोसाइटी के एक एक घर पर तिरंगा लहराता है तो देखते ही देखते दूसरे घरों पर भी तिरंगा दिखने लगता है यानि हर गर तिरंगा अभ्यान तिरंगे की शान में एक यूनिक फेस्टिवल बन चुका है इसे लेकर अब तो तरह-तरह की इनोवेशन भी होने लगे हैं पंदरा आगस आते आते घर में दप्पर में कार में तिरंगा लगाने के लिए तरह-तरह के प्रोड़क्त दिखने लगते हैं कुछ लोग तो तिरंगा अपने दोस्तों पडुस्तों के बाड़ते भी है तिरंगे को लेकर ये उल्लास ये उमंग हमें एक दूसरे से जोडती है ताथियों पहले की तरह इस साल भी आप हर गर तिरंगा.com पर तिरंगे के साथ अपनी सेलफी जरूर अप्लोड करेंगे और मैं आपको एक और बाद याद दिलाना चाहता हूँ. हर साल पंदरा अगत से पहले आप मुझे अपने धेर सारे सुझाव भेजते हैं. आप इस साल भी मुझे अपने सुझाव जरूर भेजिए. आप माइगौ या नमो एप पर भी अपने सुझाव भेज सकते हैं. मैं जादा से जादा सुझावों को पंदरा अगत के सम्मुधन में कवर करने की कोशिश करूँगा. मेरे पहरे देश स्वाचियों मन की बात के इस एपिसोड में आप से जुड़कर बहुत अच्छा लगा. अगली बार फिर मिलेंगे देश की नई उप्रब्दियों के साथ जन भागिदार के नए प्रयासों के साथ आप मन की बात के लिए अपने सुझाव जुरूर भेजते रहें. आने वाले समय में अनेक परव भी आ रहें. आपको सभी परवों की धेर सारी शुब कामना है. आप अपने परिवार के साथ मिलकर त्योहारों का आनन उठाएं. देश के लिए कुछ नकुछ नया करने की उर्जा निरंतर बनाए रखें. बहुत भुत धन्यवाद. नमस्का परिवादा बनाएं.